बोली श्री प्राणनाथ प्यारी की जय, सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सब सुंदर साथी की जय। parnamji सुंदर साथ जी, आप सभी सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजे shri raj shyama ji के चरणों में शत शत नमन। सुंदर साथ जी, shri raj ji shyama ji की मेहर से परम धाम की सुंदर शोभा को दिल में बसाने का प्रयास कर रहे हैं। अभी हम हैं श्री rangmahal की दूसरी भूमि। तो थोड़ा सा रिवाइज करते हुए आगे बढ़ते हैं कि भुलवनी के मंदिर, कल हमने देखे ना भुलवनी के मंदिर, ये कितने लंबे हाथ के लंबे चौड़े आए हैं, एक मोटा हिसाब कितनी लंबाई चौड़ाई आई है, सौ हाथ के आए हैं या कुछ छोटे आए हैं?
प्रणाम।
प्रणाम जी।
इक्यानवे हाथ नाइन्टी वन।
हाँ जी, इक्यानवे हाथ के लंबे चौड़े। अब भुलवनी के मंदिरों में हम जब वर्णन करते हैं तो कहते हैं कि 110 मंदिरों की 110 हार है ना, ऐसे कहते हैं ना नूरी दर्पण के 110 मंदिरों के 110 हारे। तो उस हिसाब से तो बारह एक सौ मंदिर होने चाहिए थे, बारह हजार एक सौ, पर मंदिर तो बारह हजार आए हैं, वो क्यों?
दीपिका।
हाँ प्रणाम जी दीदी, क्योंकि बीच में सौ हाथ का चौक आया है, इसलिए सौ चौक आया।
हाँ जी, सौ हाथ का चौका है। हम्म, हाँ जी, हम्म, ठीक है, हाँ जी, बहुत सुंदर।
हाँ।
अब भुलवनी के मंदिरों के बीच में आया चबूतरा, कितने मंदिर का लंबा चौड़ा है? और घिर कर परिक्रमा कितने मंदिर की आई है?
हाँ जी प्रणाम जी दीदी।
प्रणाम।
चौसठ मंदिर का चबूतरा और छत्तीस मंदिर की परिक्रमा तो बन जाता है।
हाँ जी, चौसठ मंदिर का चबूतरा, छत्तीस मंदिर की परिक्रमा। सुंदर सा जी इसको इस तरह से भी ले सकते हैं, है ना, आठ बाई आठ मंदिर, यानी आठ मंदिर का लंबा चौड़ा तो चबूतरा हो गया, और घेर के एक मंदिर की ये जो परिक्रमा है इसको अगर गिनती करते हैं तो ये छत्तीस मंदिर की बैठती है। तो इसको एक आसानी से हम यूं समझे कि आठ बाई आठ मंदिर का लंबा चौड़ा तो एक सीढ़ी ऊंचा चबूतरा और घेर के एक मंदिर की उसमें परिक्रमा। हाँ जी, हो गया। अब भुलवनी के बाहरी हार जो मंदिर हैं उनमें कितने दरवाजे गिनेंगे? सिर्फ बाहरी हार मंदिर, जो बाहरी हार मंदिर है उनकी सिर्फ बाहरी दीवार, मंदिरों के सभी दरवाजे नहीं, सिर्फ बाहरी बाहरी, जैसे ये मैं दिखाती हूँ पिक्चर, ये जो किनार है, इस किनार पर चारों दिशाओं में कितने द्वार आए हैं?
दीदी दो सौ बीस।
दो सौ
एक बार सोचो वापस।
दीदी दो टोटल तो होंगे ना, एक साइड पर जो होंगे एक सौ दस, एक सौ दस, तो चार सौ चालीस, तो उसके आधे गिनेंगे हम एक साइड पर दो सौ बीस, मतलब चार
हाँ। नहीं, लेकिन अभी लेकिन अभी अपना क्वेश्चन है कि चारों दिशाओं के जो चारों तरफ के जो दरवाजे हैं उनकी बाहरी किनार पे कितने दरवाजे हुए? तो 440 ही हुए ना।
चालीस, चार सौ चालीस।
440। हाँ, बाकी सही अपन उसी तरह से गिनते हैं ना, वो भी ठीक है आपका भी। हम्म। एक मंदिर में देखन के और गिनती के कितने दरवाजे हुए? सुंदर साथ जी सबको आना चाहिए तो।
प्रणाम pranamji दीदी, देखन के चार और गिनती के दो।
दो, हाँ जी।
वर्ष से भले नहीं जाना है तो
और हम दूसरी भूमि के दूसरी भूमि के छज्जे पर हैं और छज्जे से हमें भुलवनी जाना है, तो कितने मंदिर का रास्ता पार करना है या क्या क्या शोभा पार करनी है वो कर ले में।
प्रणाम जी, प्रणाम जी सुन्दरसाथ जी। अ, यदि हम दूसरी भूमि के छज्जे पर हैं तो उत्तर दिशा में सबसे पहले बाहरी हार मंदिर, फिर त्रिपोलियों की शोभा आएगी, फिर मंदिरों की शोभा, फिर त्रिपोलियों की शोभा और उसके बाद भुलवनी के मंदिरों की शोभा शुरू हो जाएगी।
हाँ जी, बहुत सुंदर है ना। इस तरह से ये देखिए, बाहरी हार मंदिर पार करेंगे, दो थंबों की हार तीन गली, भीतरी हार मंदिर और दो थंबों की हार तीन गली। तो ये शोभा हमने कल देखी भुलवनी की, और आज बढ़ना है अपने को खड़ोकली की ओर से। तो खड़ोकली पे जाना है तो कैसे जाएंगे? हाँ जी जैसल बहन, आपका कोई क्वेश्चन है?
दीदी वो अ, प्रणाम दीदी। दीदी वो जो अन, अंदर में सौ मंदिर की जो जगह छूटी है, बारह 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 हजार एक सौ मंदिर होते हैं, उनमें से सौ मंदिर के बीच में जो जगह छूटी है
प्रणाम जी। हम्म। हम्म।
उसमें आठ मंदिर का ये चबूतरा है जो जिसपे आठ थंब है।
आठ मंदिर का लंबा चौड़ा,
आठ मंदिर का लंबा चौड़ा चबूतरा।
लंबा चौड़ा, तो आठ को आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो चौसठ मंदिर हुआ। अब इस लाइन से आप गिनो तो दस मंदिर, इधर से गिनो तो दस मंदिर, और ये अपन यहाँ तक गिन चुके हैं तो आठ मंदिर इधर से, आठ मंदिर इधर के और छत्तीस मंदिर की परिक्रमा।
हम्म। छत्तीस मंदिर की परिक्रमा।
परिक्रमा है ना, वो देखो इस तरह से मैं एक बार दिखा देती हूँ।
हाँ।
ये देखो, ये तो हो गया अपना आठ बाई आठ मंदिर का, तो चौसठ मंदिर ये तो हो गया, आठ को आठ से मल्टीप्लाई करेंगे। अब इधर इस लाइन में आप मंदिर गिनोगे, यहाँ पर दस मंदिर हुए, यहाँ पर दस मंदिर, ठीक है।
हाँ।
अब इसी तरह से इस तरफ के भी गिनो तो यहाँ पर भी दस मंदिर।
हम्म।
अब यहाँ जब दाएं बाएं गिनते हैं तो ये ये मंदिर तो गिने जा चुके हैं, तो आठ मंदिर इधर से और आठ मंदिर इधर से, तो छत्तीस मंदिर की परिक्रमा ऐसे
हाँ। हाँ। हम्म।
है ना। तो सौ का हिसाब पूरा हो जाता है ना फिर।
ठीक है।
लेकिन अपन इसको अगर समझने के हिसाब से, शोभा दिल में बसाने के हिसाब से करें तो आठ मंदिर की लंबाई चौड़ाई में तो एक सीढ़ी ऊंचा चबूतरा आ गया और घेर कर एक मंदिर की परिक्रमा आ गई।
हाँ। हाँ। तो वो पूरा दीदी फिर सौ मंदिर की जो जगह छूटी उसका हिसाब हो गया वो।
सौ का हिसाब हो हो जाता है, सौ का हिसाब हो जाता है।
हो।
हाँ जी।
हम्म, ठीक। प्रणाम दीदी।
प्रणाम जी। हाँ जी भावना।
प्रणाम जी दीदी। दीदी अभी आपने क्वेश्चन किया ना कि भुलवनी से खड़ोकली तक कितने मंदिर आएंगे।
प्रणाम जी। खड़ोकली से नहीं, छज्जे से। छज्जे से हमको कितने मंदिर पार करके भुलवनी में आना है, मतलब ये छज्जा कहें पुल कहें, यानी यहाँ पे अपन है तैंतीस हाथ वाले छज्जे पे, तो यहाँ से भुलवनी आना है तो कितने मंदिर पार करना है। अभी खड़ोकली तो करा ही नहीं ना, इसलिए वो क्वेश्चन नहीं किया।
अच्छा, तो छज्जे से अगर आएंगे तो मैंने अभी आंसर दिया सिक्सटी वन, ठीक है?
सिक्सटी वन, अच्छा बिल्कुल यहाँ तक कह रहे हो आप।
हाँ, पचास तो ये हो गए।
हाँ सिक्सटी वन, हाँ पचासी हो गए।
एक ये चबूतरे से नीचे जो उतरते हैं,
नहीं नहीं, आप छज्जे से जब ऊपर आओगे तो ये पहली हार मंदिर त्रिपोलिया, दूसरी हार मंदिर और त्रिपोलिया, आठ मंदिर होते हैं ये।
नीचे चबूतरे। आठ, तीन, आठ ये हो गए,
हम्म, आठ मंदिर की जगह होती है देखो। हम्म, आठ और पचास।
पचास।
हम्म,
और मैंने अच्छा खड़ोकली के भी वो दो मंदिर आपने जगह बताई थी, वो भी गिन ली थी।
हाँ वो भी गिन ली, हाँ जी वो गिन ली है ना, हाँ।
और फिर एक मंदिर ये भी चबूतरे से उतर कर
हम्म, उतर के तो वो पूरा गिन के, हाँ जी।
सिक्सटी वन, ठीक है ना फिर?
मैंने हिसाब लगाया नहीं, ऐसे गिनूंगी तो सही होगा, आपने सही किया है। ये देखो पचास तो ये हो गए, फिफ्टी आठ ये हो गए, फिफ्टी एट, फिर दो मंदिर यहाँ ले रहे हो साठ, और एक इधर से ले रहे हो, हाँ सिक्सटी वन हो रहा है पूरा। हाँ जी चित्रा।
जी आंटी, मेरा क्वेश्चन है कि जो सेंटर वाला हमारा चबूतरा है उसकी जो बाहर की परिक्रमा है, ये परिक्रमा और मंदिर एक ही लेवल आ जाता है क्योंकि वो चबूतरा एक सीढ़ी ऊपर है?
हम्म, हाँ ये ये सेम लेवल है, सेम लेवल है, सिर्फ ये चबूतरा एक सीढ़ी ऊपर है।
ठीक है।
हम्म, ठीक है। हाँ जी सुंदर साथ जी, अब बढ़ते हैं खड़ोकली की ओर। तो सबसे पहले तो कि अपने को खड़ोकली पहुंचना कैसे है।
है ना। तो rangmahal की ओर ध्यान देवे हम तो rangmahal के चार कोन आए हैं, है ना? ईशान, अगिन, नैऋत्य और वायव कोना। तो इस वायव कोने पर rangmahal के भूम पर ऊंचे चबूतरे पर कल हमने शोभा देखी थी, भुलवनी जाना है तो हम वायव कोने से दूसरी भूमि से चले थे। अभी हम rangmahal के भूम पर ऊंचे चबूतरे से चल रहे हैं, मतलब यहाँ से जमीन से भूम पर की सीढ़ियां चढ़कर इस वायव कोने से आगे चल रहे हैं। ये देखिए, ये वायव कोना और इससे हमको पूरब ईशान कोने की तरफ चलना है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो rangmahal के घेर कर मंदिर आए हैं, इन सब मंदिरों के बाहर एक मंदिर की धाम रोस आई है, आई है ना घेर के धाम रोस, वो धाम रोस यहाँ भी आएगी, वो धाम रोस यहाँ भी आएगी। तो उस धाम रोस पे हम हैं, मुख अपना ईशान कोने की तरफ है, तो अपने दाएं हाथ को तो मंदिर हो गए, बाईं हाथ को पहले लाल चबूतरा, कि उसी एक मंदिर की धाम रोस के बिल्कुल मिलान करता लाल चबूतरा है। rangmahal का जब भूम पर ऊंचा चबूतरा उठता है तो उसके साथ ही लाल चबूतरा उठ जाता है। तो अपने बाएं हाथ को लाल चबूतरा और आगे बड़ोवन के वृक्ष, इन शोभा को यहाँ से देखते हैं। ये देखिए, ये देखिए लाल रंग में अपनी धाम रोस है। इस नक्शे में देखो, जो मंदिरों को घेर के एक मंदिर की रोस आई है, उसके आगे ये लाल चबूतरे की जगह है और आगे ये बड़ोवन के वृक्ष है। एक नक्शा और दिखाती हूँ, ये देखिए, ये देखिए सुन्दरसाथ जी वायव कोने का चौबच्चा। अब इस चौबच्चे से अपने को पूरब की ओर चलना है। धाम रोज से चले या हम इस लाल चबूतरे से चले। एक तरफ तो rangmahal के मंदिर, एक तरफ लाल चबूतरा और आगे बड़ोवन की। और अपने से छाया देखो कितनी ऊंची है। ये शोभा दिल में लेते हुए चले, बाकी ये शोभा करेंगे विस्तार से। हमसे छाया लगभग rangmahal की जो दसवीं चांदनी है उसके छज्जे के बराबर, तो यहाँ से काफी ऊंचाई पर है ना, नौ भूम ऊंचाई लगभग मान लीजिए दसवीं चांदनी का जो छज्जा निकलता है उसके साथ ये मिलान कर रही है। तो हमको पूरब की ओर चलना है। अब ये देखो लाल चबूतरा पार हुआ, ये लाल चबूतरे की हद पार हुई, बारह सौ मंदिर अपने पार हो गए। बारह सौ मंदिर के बाद हमने कल भी देखा था कि जो एक सौ दस मंदिर आते हैं उन एक सौ दस मंदिरों की भीतरी तरफ भुलवनी है। इसी तरह से जब खड़ोकली का हिसाब करते हैं तो ये देखिए, ये लाल चबूतरे की हद पार हुई, प्रथम भूमिका में है। फिर उसके बाद जो एक सौ दस मंदिर हैं, इनमें 40 मंदिर, जब हम परिक्रमा ग्रंथ पढ़ेंगे तो वो चौपाई सामने आएगी कि ये पहले 40 मंदिर तो कहे जाते हैं लाल चबूतरे के, फिर 30 मंदिर की अपनी हो जाती है खड़ोकली, और फिर 40 मंदिर वो मंदिर कहे जाते हैं ताड़वन के। तो 110 मंदिर का ये हिसाब होता है कि लाल चबूतरे से 40 मंदिर, फिर 30 मंदिर में खड़ोकली, फिर 40 मंदिर। तो अर्थात बिल्कुल सेंटर में आ गई ना भुलवनी से। अब हम जब निकले तो अपने सेंटर में खड़ोकली है। तो अब ये जगह हुई कि खड़ोकली किस स्थान पे आई। खड़ोकली लाल चबूतरे के पूर्व में ताड़वन है, तो ताड़वन के एक बगीचे की जगह लेकर ये खड़ोकली आई है। पूरा एक बगीचा नहीं लिया, देखो 30 मंदिर का ये पहला बगीचा, दूसरे बगीचे में से कुछ जगह ली और कुछ जगह तीसरे बगीचे से। इसको हम दूसरे नक्शों से भी देखते हैं। ये देखिए सुंदर साथ जी, ये लाल चबूतरे की हद, उसके बाद ये ताड़वन, 30 मंदिर। ताड़वन में क्या है, तीस तीस मंदिर के बगीचे आए हैं, तो खड़ोकली अपनी 40 मंदिर की हद पे आई है। तो पहला बगीचा पूरा छोड़ दे, दूसरे और तीसरे के बीच में अपनी ये खड़ोकली की शोभा आई है। पर इसको अभी जैसे आसानी से लेवे कि लाल चबूतरे से हम 40 मंदिर चलेंगे तो उस जगह खड़ोकली की सुंदर शोभा आई है। इसको यहाँ से देखें, ये नक्शा सबसे परफेक्ट है इस चीज को समझने के लिए। वायु कोने से चले ईशान कोने की तरफ, लाल चबूतरे के हमने 1200 मंदिर पार कर लिए। उसके बाद 40 मंदिर चलेंगे तो ये जो 30 मंदिर है, इन 30 मंदिरों के स्थान पर इधर जो बगीचे आने थे उन बगीचों की जगह खड़ोकली आई है। जैसे हम पूर्व में कहते हैं कि यहाँ पर अमृतवन ना आके यहाँ पर चांदनी चौक हुआ। ठीक मध्य अभी जैसे देखिए 12,100 मंदिर, तो मध्य 100 मंदिर ना आकर वहां पर चौक हुआ, तो यहाँ पर बगीचे ना आकर यहाँ पर खड़ोकली हुई, 30 मंदिर की लंबी चौड़ी। तो ये तो जगह हुई कि खड़ोकली किन स्थान पर आई है। तो वन बाई वन स्टेप करते हैं। सुंदर साथ जी, ये शोभा समझ में आई कि खड़ोकली किन स्थान पे आई है। एक बहुत आसानी से समझिए, लाल चबूतरे की हद के बाद 40 मंदिर छोड़ेंगे तो अगले जो 30 मंदिर हैं उन 30 मंदिरों में बाहर वन की तरफ 30 मंदिर की ही लंबी चौड़ी खड़ोकली आई है। ज्यादा गिनतियां नहीं कराऊंगी, 30 मंदिर का हिसाब चलेगा बस। 30 मंदिर की लंबी चौड़ी खड़ोकली आई है। क्लियर है यहाँ तक शोभा?
ये देखिए सुंदर साथ जी, ये लाल चबूतरे की हद, इसके पूर्व में ये ताड़वन, ये पहला बगीचा, तीस मंदिर छूट गए। अब दस मंदिर और लेने हैं तो ये दूसरे और तीसरे बगीचे में यहाँ पर खड़ोकली की शोभा आई है। वन में इस जगह ताड़वन के बगीचा ना होके उस जगह, जब जैसे ताड़वन के बगीचों की गिनती गिनते हैं ना, तो उसमें से एक बगीचा कम हो जाता है, क्योंकि उस एक बगीचे की जगह खड़ोकली की शोभा आई है। अब खड़ोकली आई कैसे है वो शोभा देखते हैं। अब सुंदर साथ जी यहाँ पर भी हम आप किसी कुएं को देखें तो घेर कर उसकी एक बाउंड्री वाल होती है ना, एक दीवार होती है ना, तो महाराज शिव जी उसको कोट दीवार करके कहते हैं, एक कोट दीवार। तो वो शोभा देखते हैं कोट दीवार की। ये देखिए rangmahal की बाहरी हार मंदिर, ये बाहरी हार मंदिर हुए, ये अपनी धाम रोस हुई। अभी गुर्ज की तरफ ध्यान नहीं देवे, ये बाहरी हार मंदिर और ये धाम रोस। अब यहाँ पर कोट दीवार उठनी है जमीन से, है ना। तो यहाँ पर ये देखिए तीस मंदिर की लंबाई चौड़ाई में कोट दीवार उठ गई। ये देखो, इसको कहीं से भी गिनोगे तो ये तीस मंदिर की लंबाई चौड़ाई, एक कोट दीवार उठ गई। अब इसमें हर दिशा में तीस तीस मंदिर, और इस जगह जहां पे रेड जगह है यहाँ पे दक्षिण दीवार हो गई, दक्षिण दीवार हो गई यहाँ पर। अब जहाँ मंदिर है तो मंदिर के बाहर अपने को रोस भी चाहिए, तो यहाँ पर एक मंदिर की जगह और ऊपर उठी। जब ये कोट दीवार भूमबर की उठी, उसके साथ साथ ये एक मंदिर की जगह और उठी, क्योंकि इन मंदिरों को घेर कर परिक्रमा रोस आनी है, है ना, ये परिक्रमा रोस आनी है। तो सबसे पहले जो खड़ोकली की जो दीवार है, जहाँ पे खड़ोकली का जल है, वो कोट दीवार देखिए, वो तीस मंदिर की लंबाई चौड़ाई में उठी है। दक्षिण तरफ rangmahal की तरफ ये एक मंदिर की चौड़ी और अट्ठाईस मंदिर की लंबी, ये तो हो गई मोटी दीवार। अब यहाँ पे देखेंगे तो तीस मंदिर, यहाँ से यहाँ गिनेंगे तो तीस मंदिर, यहाँ से यहाँ गिनेंगे तो भी तीस मंदिर। गिनती में लेते हैं तो ये अट्ठासी मंदिर होते हैं, क्योंकि ये कोने का मंदिर दोनों तरफ काम कर रहा है। इसको महाराज जी वाले नक्शे से दिखाती हूँ। ये देखिए सुंदर साथ जी, ये बाहरी हार मंदिर, थोड़ा जूम कर रही हूँ, ये बाहरी हार मंदिर, ये अपनी धाम रोस। अब सबसे पहले हम इसको लेवें, ये जो मैं एक बार निशान लगा देती हूँ।
ये देखो अपनी एक कोट दीवार उठ गई भूमबर ऊंचाई पे। rangmahal के चबूतरे के साथ साथ ये भी भूमबर की ऊंची दीवार उठ गई। अब इस दीवार की दो शोभा हो जाती है। इस तरफ तो ये सिर्फ एक मोटी दीवार रहती है, यहाँ से भूमभर की मोटी दीवार उठी जमीन से, rangmahal का चबूतरा उठा, उसके साथ साथ ये भी दीवार। अब जमीन के से तो rangmahal के साथ साथ तो ये भी मोटी दीवार उठी। मतलब rangmahal का जब भूमि पर ऊंचा चबूतरा उठता है तो उसके साथ ये तीस मंदिर का लंबा चौड़ा चौरस चौरस घेर के ये चबूतरा भी उठ गया। अब जब ये rangmahal के लेवल में आ गया तो यहाँ पर तो एक मंदिर की मोटी दीवार भूमबर की ऊंची हो गई, लेकिन इन तीन दिशाओं में एक भूम के मंदिर आ गए। इन तीन दिशाओं में एक भूम के मंदिर आ गए। अब मंदिर आए हैं तो अपने को रोस भी चाहिए, तो एक मंदिर का चबूतरा यहाँ पे और है ना, परिक्रमा रोस। तो यहाँ से समझे हम दो मंदिर की दीवार उठ रही है, ये देखिए। तो इस तरह से पहले एक कोट दीवार उठती है। प्रियंका ने इसके ना बहुत सुंदर नक्शे बनाए हैं, उससे कराती हूँ। ये देखिए, ये अपना धाम रोस, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे नक्शे। ये ये अपनी धाम रोस, ये देखिए दो मंदिर का चौड़ा, इस तरह से ये चबूतरा उठ रहा है, जिसमें ये मध्य एक मंदिर जब हम लेते हैं तो वो तीस मंदिर की लंबाई चौड़ाई है पूरी। ये इसलिए कर रही हूँ ताकि अपने को गिनतियां ज्यादा नहीं गिननी पड़े, एक शोभा समझ में आ जाए। ये देखिए, और इस तरह से भी ये लेंगे ना इस मोटी दीवार सहित, तो ये अपनी तीस मंदिर की लंबी चौड़ी ये दीवार हुई। अब इस दीवार के साथ एक मंदिर की जगह ये और भी उठ रही है। अब इस जगह तो मंदिर आ जाएंगे और ये अपनी हो जाएगी धाम रोस, है ना। ये देखिए, ये घेर कर परिक्रमा रोस हो गई, धाम रोस से बिल्कुल मिलान करती, और ये अपने लाल रंग में मंदिर हो गए, और ये दक्षिण तरफ की मोटी दीवार, ये देखिए।
जो मेन खड़ोकली है ना, वो तीस मंदिर की लंबी चौड़ी है। इन मंदिरों सहित और इस दक्षिण दीवार सहित तीस मंदिर की लंबी चौड़ी है, जिसमें एक मंदिर ये तीनों तरफ मंदिरों ने लिए, एक मंदिर की जगह दीवार ने ली, तो अट्ठाईस मंदिर की लंबाई चौड़ाई में तो जल हो जाता है और घेर के एक मंदिर हो जाती है। और यहाँ पर घेर के ये अपनी परिक्रमा आई है। सुंदर सा जी शायद मैं समझा नहीं पा रही, मैं एक बार वापस से करती हूँ। rangmahal की उत्तर दिशा, बहुत ध्यान से धीरे धीरे बोल रही हूँ। rangmahal की उत्तर दिशा, वायव कोने से हम पूरब की ओर चले, लाल चबूतरा पार किया, चालीस मंदिर और पार कर लिए। अब इस वक्त हम जब वनों की तरफ देखेंगे तो ताड़ वन की जमीन से पहले हम देखें कि तीस मंदिर की लंबाई चौड़ाई में घेर कर एक खांचा, क्योंकि यहाँ पे जल आना है तो घेर कर जैसे कुएं की बाउंड्री वाल होती है तो चौड़ाई में एक बाउंड्री वाल उठ गई है ना, चारों तरफ एक मंदिर की चौड़ी और पूरी चारों तरफ एक दीवार उठ गई। पहले हम इस शोभा को लें। अब इस दीवार पे तो और भूम ऊंचाई उठनी है तो ये तो हो जाएगी दक्षिणी दीवार। अब इस तरफ अपने तीनों तरफ मंदिर उठने हैं तो ये भी भूम पर ऊंचे हो गए। अब इन मंदिर हैं, जहां पे मंदिर होंगे अपने को वहां रोस मिलेगी, तो ये रोस की भूमबर की ऊंची जगह हो गई, ये रोस की भूमबर की ऊंची जगह हो गई। अब ये देखिए तीन दिशा में तो अपने मंदिर आ गए, इधर की तरफ जो जगह थी एक मंदिर की वहां पर मोटी दीवार हो गई, तो इस तरह से ये खड़ोकली की एक कोट दीवार हो गई अपनी। अब खड़ोकली का जल देखो, एक भूम ये ऊंचाई हो गई, एक भूम ये ऊंचाई हो गई और एक भूम परम धाम के नीचे हो गई, तो तीन भूम की गहराई हो गई। चित्रा यहाँ पे मैं क्या नहीं बता पा रही, एक बार बताना।
ठीक बताया दीदी, ऐसा कुछ नहीं है।
नहीं, एक बार सुंदर सार की राय लेना बहुत, क्योंकि ये शोभा थोड़ी सी प्रीशियस है।
हाँ, नहीं आंटी वैसे क्लियर है क्योंकि आपने सिंपलर फॉर्म में ही बताया है कि भी सबसे पहले हमें नीचे से धामरौस को मिलान करने के लिए एक भोंभर चबूतरा उठाना है जो हमारी कोट दीवार कहलाती है, जो सबसे आ, नीचे सबसे पहले येलो वाला चबूतरा उठा।
हम्म।
ये हमारी परिक्रमा जो हमारी धामरौस है उसके साथ मिल गया। अब क्योंकि ये दो मंदिर की थी उसमें से एक मंदिर की जगह अब हमने परिक्रमा रौस की छोड़ के उस बाकी बची हुई एक मंदिर की, क्योंकि मंदिर हमारे एक सौ हाथ मतलब एक मंदिर के होते हैं, तो इसलिए वो अब एक मंदिर की जगह हमारे मंदिरों ने ऑक्यूपाई कर ली। अब क्योंकि अब ये जब मंदिर बनेंगे तो एक भौम ऊंचाई के बनेंगे, तो जैसी एक भौम और ऊंची हो गई तो इसके तीन तरफ मंदिर और जो दूसरी भूम का हमारा छज्जा है उसके साथ जाके इसका मिलान हो जाएगा।
मिलान, मिलान तो भी बताती हूँ, है ना।
हाँ, तो बस ये मुझे लगता है। अब बाकी मंदिरों की तो आपने थर्टी थर्टी मंदिर तो समझ में आ गया, अट्ठाईस मंदिर में जल है और बाहर की रौंस है, वो एक मंदिर की परिक्रमा आएगी।
हम्म। हाँ जी, हाँ जी, जय श्री बहन।
प्रणाम जी। ये रोज की साइड में जो बम भर सीढ़ियाँ है उसमें बीच में भी ताड़ बन के एक एक वृक्ष आते हैं।
हाँ, वो वर्णन अभी करेंगे, वो वर्णन अभी करेंगे, अभी अपन सिर्फ कोट दीवार उठा रहे हैं, है ना।
हाँ सही।
वो अभी तो काफी वर्णन बाकी है खड़ोकली का। हाँ जी, हम्म, अभी तो बहुत बाकी है।
बाकी तो।
हाँ जी।
नहीं, यहाँ तक क्लियर है।
हम्म,
प्रणाम जी दीदी।
प्रणाम जी।
दीदी दूसरी भूमि में जब जहाँ खड़ोकली का जल खुलता है, फिर वहां हमको दो मंदिर की जगह मिल गई, एक मंदिर की मंदिरों की छत और एक कोट दीवार।
हम्म, नहीं, यहाँ पे मंदिर नहीं है ना।
पूर्व पश्चिम और
हाँ, नहीं देखो यहाँ पे तो दो मंदिर की जगह मिल जाएगी, यहाँ तो दो मंदिर की जगह मिल जाएगी, एक मंदिर की कोट दीवार और एक मंदिर में यहाँ भी पुल डलेगा।
नहीं, पूर्व पश्चिम और हम्म।
तो यहाँ तो दो मंदिर की जगह है, यहाँ पर एक मंदिर प्लस तैंतीस हाथ, यहाँ पर एक सौ तैंतीस हाथ है। ये वर्णन अभी कर रही हूँ।
एक मंदिर की कोट साथ की परिक्रमा।
हाँ, एक मंदिर की कोट दीवार हो गई और तैंतीस हाथ का छज्जा rangmahal के छज्जे से मिलान करता हुआ निकला। ये देखो, जैसे ये धाम रोज से मिलान हो रहा है ना, ऐसे छज्जे से छज्जा मिल रहा है।
प्रणाम जी आंटी। आपने ना वो बताया ना, लाल चबूतरे के बाद चालीस मंदिर के बाद खड़ोकली की शोभा। लाल चबूतरे के बारे में मेरे को तो पता ही नहीं।
लाल चबूतरे की एक बार हाथ ले लो, बारह सौ मंदिर लाल चबूतरा जब अपनी हो जाएगी ना, नौबम दसवीं आकाशी, फिर उसके बाद आएगा।
जो बारह सौ मंदिर आए हैं वो लाल चबूतरे में ही आए।
अभी बारह, हाँ बारह सौ मंदिर की हद तक लाल चबूतरा आता है। तो अभी आप बारह सौ मंदिर पार कर लो, लाल चबूतरा अभी नहीं क्लियर हो रहा तो, क्योंकि वो शोभा बाद में आएगी अभी। हाँ जी।
मैं ये जानना चाह रही थी, जैसे फर्स्ट फ्लोर पे आ, बाहरी हार है छह हजार मंदिरों की, तो जो ये तीस हाथ में अपनी खड़ोकली आई है, क्या यहाँ पे भी झरोके हैं बाईस हाथ पे?
हाँ, झरोखे हैं यहाँ पर भी, वो अभी वर्णन करेंगे पूरा, अभी वर- यहाँ भी झरोखे हैं।
जी ठीक। हाँ जी ठीक है। प्रणाम जी।
हाँ जी भावना।
प्रणाम जी दीदी, प्रणाम सुन्दरसाथ जी। दीदी यानी इसका मतलब ये हुआ जो दूसरी इस भूम यहाँ पे खड़ोकली के मंदिरों की जो छत है उस छत ने छज्जे से मिलान किया, तभी ये एक सौ तैतीस हाथ का हो जाएगा ना छज्जा यहाँ पर।
हाँ हाँ जी, एक सौ तैंतीस का तभी वो अभी वर्णन करते हैं। अभी सिर्फ वर्णन हुआ है, अभी सुंदर साथ जी वर्णन हुआ है कि कोट दीवार, जैसे एक कुआं है, अपने को एक बावड़ी बनानी है तो उसकी कोट दीवार, तो वो कोट दीवार का वर्णन हुआ है कि जब लाल चबूतरे से हम पूरब की ओर आ गए चालीस मंदिर की हद पर, तो यहाँ पर वनों की जमीन से एक कोट, जैसे यहाँ वाले नक्शे से देखते हैं इसको, ये देखिए सबसे पहले ये कोट दीवार उठी rangmahal के बिल्कुल धाम चबूतरे के बराबर, भोम्बर ऊंचा चबूतरा, उसके साथ साथ ये चबूतरा भी अपना उठ गया चारों तरफ से।
ठीक है। हाँ जी, ठीक है।
अब यहाँ पर तो मंदिरों की शोभा नहीं है, इसको बोलते हैं दक्षिण दीवार। और ये दीवार ने भी एक भूम की ऊंचाई ली, तीन तरफ अपने एक भूम की जो रेड कलर में है, तीन तरफ अपने, मैं वही नक्शा निकालती हूँ मंदिर वाला, तीन तरफ अपने मंदिर आ गए। मंदिर की गिनती नहीं ले में मोटा मोटा ये हिसाब ले में जिस तरफ से भी देख रहे हैं अपने को तीस मंदिर नजर आ रहे हैं। और इन मंदिरों की शोभा बिल्कुल जैसे rangmahal के बाहरी हार मंदिर है, उनकी बाहरी दीवार है बिल्कुल वैसे ही, एक बड़ी मेहराब, बड़ी में तीन, तीन में तीन तीन, छह जाली द्वार, दो दरवाजे, तो यहाँ पर तीन हाथ की ऊंचाई पर झरोखा। अब इन मंदिर के भीतर जब हम जाते हैं तो पाखी की दीवार में जाने का तो रास्ता मिल रहा है, इस मंदिर से इस मंदिर में जाना है, इस मंदिर में इस मंदिर में जाना है, तो अपने को एक छोटा द्वार मिल रहा है तैंतीस हाथ का, लेकिन भीतरी तरफ अपने को दरवाजा नहीं मिल रहा। भीतर की तरफ दीवार में अपने को अक्षी थम, अक्षी मेहराबे, उनमें तीन मेहराबे, एक सुंदर चित्रामन पूरा मिलेगा, लेकिन अंदर दरवाजा नहीं है क्योंकि आगे पानी होगा, उस कोट दीवार के अंदर पानी आना है। तो ये जो घेर कर मंदिर आए हैं, इन मंदिरों की बाहरी दीवार और पाखी की दीवार में दरवाजे हैं, भीतरी दीवार में दरवाजा नहीं है। ये महाराज श्री जी के नक्शे से देखते हैं, ये देखिए, ये मंदिरों को मैं जूम कर रही हूँ, ये देखिए झरोखा, दो दरवाजे, छह जाली द्वार, पाखी की दीवार में भी दरवाजा, भीतर दरवाजा नहीं, यहाँ पे दीवार है। तो यहाँ पर अभी आप देखेंगे जल की ऊंचाई, एक भूम तो इस चबूतरे के बराबर हो गई, एक भूम इन मंदिरों के भीतर हो गई, दो भूम की ऊंचाई हो गई और एक भूम जमीन से नीचे है। तो अब अपने पास खड़ोकली की पहली भूम की शोभा क्या रहेगी, यानी अपनी धाम रोज से मिलान करती हुई घेर के तो एक मंदिर की परिक्रमा रोज है ना, घेर के बिल्कुल परिक्रमा रोज, जैसे ये देखो धाम रोज को घेर के बिल्कुल एक रूप मिलान, इस लाल रंग की जगह से आप पीले रंग की जगह पे आते हो तो बिल्कुल एक रूप मिलान है, कठेड़ा अपने को यहाँ भी मिलेगा। तो इस तरह से घेर के परिक्रमा रोज, परिक्रमा रोज के भीतरी तरफ मंदिर तीन दिशा में, इधर की तरफ दक्षिण दीवार। अब ये मंदिर सिर्फ एक भूम की ऊंचाई के आए हैं। अब इन मंदिरों की छत ही इनकी जल रोस हो गई, क्योंकि जल के दर्शन दूसरी भूम से होते हैं। तो हम इन मंदिरों से चढ़ के जब ऊपर आएंगे तो ये मंदिरों की दूसरी भूम होगी, दूसरी चांदनी हो गई ना, तो ये रेड कलर की हो गई अपनी जल रोस। अब यहाँ से जब rangmahal की दूसरी भूमि में अपना तैंतीस हाथ का छज्जा निकलता है तो यहाँ भी तैंतीस हाथ का छज्जा, ये देखो।
तो यहाँ पर जगह अपने पास हो जाती है 133 हाथ की तीन तरफ। और इधर की तरफ वर्णन अभी आगे आएगा, इधर की तरफ और सुंदर शोभा है। तो इस तरह से अपना ये तीन तरफ 133 हाथ की जगह। अब यहाँ हम देखें, इसको नेक्स्ट नक्शे से लेके आती हूँ। ये देखिए, ये अपने पास जगह है तीस मंदिर, तो देखो यहाँ तक है ही जगह, है ना, सीधा सा हिसाब है। यहाँ पे तीस मंदिर की जगह है, यहाँ पर एक मंदिर की जगह और हो गई, तो ये अपने पास इकतीस मंदिर की जगह है। तो इसके ठीक मध्य एक चांदा लगता है, एक मंदिर की लंबाई और आधे मंदिर की चौड़ाई। इस चांदे के ठीक बीच में एक वृक्ष, और बिल्कुल चबूतरे की पिठोर में, यानी बिल्कुल चबूतरे की पीठ में लगते वृक्ष। अब ये वृक्ष आए हैं बगीचे के बीच में, ताड़ के वृक्ष नहीं है, छोटे वृक्ष हैं। तो ये भूम दर भूम दस भूम लेते हैं, तो ये पहली भूम तो सीधा ही ऊपर उठ जाएंगे, दूसरी भूम प्लस तीसरी भूम इनकी जाकर इन जल चबूतरे पर छाया करेगी। इसी तरह से इस तरफ भी शोभा होगी, पश्चिम की तरफ। उत्तर दिशा में हम देखेंगे, इसके बाद ये देखो ताड़वन की नहर लग रही है, नहर के दोनों हाथ पच्चीस पच्चीस हाथ की रों से लग रही हैं। तो यहाँ पर इस चांदे की चौड़ाई सिर्फ साढ़े बारह हाथ, यहाँ से चांदा छोटा हो जाएगा क्योंकि रोज के ऊपर आया है। यहाँ पर भी पिठोर में लगते वृक्ष, और ये वृक्ष हैं ताड़ के, जिनकी दस भूम बराबर एक ही भूम आई है। यानी ये वृक्ष तो ऊंचे अत्यंत लंबाई लिए हैं और फिर जाके जल चबूतरे पे छाया कर रहे हैं। ये वृक्ष लगे हुए, इन वृक्षों के मध्य अपने को कठेड़ा भी मिलेगा चांदी की जगह छोड़कर। एक सुंदर पिलर लग रही है ना, इसे जैसे एक सुंदर थंब रूप में वृक्ष जा रही है और उनके बीच में कठेड़ा है। तो इस तरह से अब इन शोभा को हम चलकर देखते हैं, एक ही स्टेप चल के देखते हैं तो सुंदर साथ जी क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे ताड़वन की जमीन में खुद को देखिए, अपने ठीक सामने चांदे से सीढ़ियां चढ़ रही हैं, इन भूम भर की सीढ़ियों को चढ़ रही हैं। तो एक तरफ तो चबूतरे की दीवार आ गई ये वाली, एक तरफ कठेड़ा आ जाएगा। जब हम इन चांदे पर आए तो चांदे की ठीक मध्य एक वृक्ष है और एक मंदिर की ये परिक्रमा रोज आगे मंदिर भर के एक मंदिर, एक भूम के मंदिर, मंदिरों की सुंदर शोभा देखें, हर दिशा में अपने तीस तीस मंदिर हैं। अब मंदिरों से ही सीढ़ी पकड़कर हम ऊपर आ जाएं तो जल को घेर के एक मंदिर की रोज प्लस तैंतीस हाथ का छज्जा, तो एक सौ तैंतीस हाथ की विशाल जगह और जल तरफ कठेड़ा। चांदे में भी जल तरफ जो अंदर भी अपने को जल चबूतरे पर भी उतरती सीढ़ियां मिलेंगी। तो इस तरह से ये शोभा jawahardas maharaj ji के नक्शे से पूरी देखते हैं। ये देखिए, ये तीन तरफ चांदे हो गए। ये चांदा देखो, ये ताड़वन की बड़ी नहर के ऊपर आया है, तो ये चांदा थोड़ा छोटा हो जाता है। यहाँ पर ताड़ के बड़े वृक्ष आएंगे, यहाँ पर छोटे वृक्ष आएंगे जो भूम दर भूम जाएंगे, और इन सब ने जल चबूतरे तक छाया करनी है। एक मंदिर का यहाँ पे जल चबूतरा आएगा। चांदे से उतरती सीढ़ियां भी अपने को मिलेंगी, वो कैसे उतरती हैं वो दिखाती हूँ। चारों दिशाओं में मोटे रूप से वर्णन आता है, वैसे तो ज्यादा जगह भी हो सकती है। ऐसे जैसे चबूतरे, जल चबूतरे पे चबूतरा उठ गया, तीन सीढ़ी नीचे से ये चबूतरे उठ गए। जल चबूतरा क्या होता है सुंदर साथ जी? जो जल में तीन सीढ़ी नीचे गहरा होता है। अब इनके दोनों तरफ सीढ़ियां उतर गई तीन तीन, इस तरह से चारों तरफ जल में उतरने की, यानी जल चबूतरे पे उतरने की अपने पास सीढ़ियां हो जाती हैं। तो इस तरह से खड़ोकली की सुंदर शोभा। और अब एक शोभा है ये पुल की, ये शोभा बाद में कराती हूँ, पहले ये शोभा सुंदर साथ जी क्लियर हो जाए तो आगे बढ़ेंगे। पुल की शोभा वाले कल कर लेंगे, लेकिन ये शोभा स्टेप बाय स्टेप ये देख ले। एक बार मैं बहुत धीरे धीरे पूरा रिवाइज करती हूँ, उसके बाद कोई क्वेश्चन होगा तो ले लेंगे, आज टाइम नहीं होगा तो कल ले लेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे ये जो अपनी धाम रोस है, ये देखो rangmahal का जो 2000 मंदिर का लंबा चौड़ा हम चबूतरा कहते हैं, ये देखिए ये rangmahal के मंदिर अपने और ये अपनी धाम रोस। अब ये देखिए धाम रोस के साथ लगते एक मंदिर की कोट दीवार rangmahal के चबूतरे के साथ उठी, ये वाली दीवार। इसी तरह से ये तीन तरफ भी कोट दीवार, यानी एक मंदिर की मोटी दीवार उठ गई rangmahal के चबूतरे के साथ साथ। ये बीच की जगह खाली हो गई ना जिसमें जल आएगा, तो ये कोट दीवार, एक बाउंड्री वाल कहें हम, ये तीनों तरफ उठ गई। अब इधर तो ये दीवार भूम पर ऊंचाई लेगी, तीन तरफ इस दीवार पर मंदिर आएंगे, हर दिशा में तीस तीस मंदिर। कोने का मंदिर हटा लेते हैं तो 88 मंदिर की कोने का मंदिर दोनों तरफ काम कर रहा है। अब इन मंदिरों को घेर के एक मंदिर की परिक्रमा रोस भी है। परिक्रमा रोस से चांदे से सीढ़ियां उतर रही हैं और चांदों की शोभा ऐसी आई है कि यहाँ पर ये देखो बिल्कुल चबूतरे की पिठोर के साथ, थोड़ा सा ऊंचा करती हूँ नक्शा, ये देखिए बिल्कुल चबूतरे के पिठोर के साथ वृक्ष आए हैं। तो एक वृक्ष बिल्कुल चांदे के बीच में आता है और ये वृक्ष जल चबूतरे तक छाया करते हैं। और इन मंदिरों की शोभा, बाहरी दीवार में दो दरवाजे, छह जाली द्वार, झरोखा तीन सीढ़ी ऊंचा, बाकी की दीवार में भी दरवाजे हैं लेकिन भीतर की दीवार में दरवाजे नहीं है। तो इस तरह से अपनी खड़ोकली की शोभा, अभी ये पुल की शोभा नहीं हुई, ये शोभा बाद में करेंगे।
और प्रियंका जो नक्शे बनाए हैं वो स्टेप बाय स्टेप दिखाती हूँ सारे। ये देखिए, ये अपना rangmahal का चबूतरा, ये कोट दीवार, कोट दीवार के मध्य अपना ये देखिए तीस मंदिर की लंबाई चौड़ाई, ये हो गई खड़ोकली की लंबाई चौड़ाई। एक मंदिर की इस एरिया ने ले ली जगह तो जल हो जाएगा अट्ठाईस मंदिर में। ये देखिए भीतर मंदिर तीन तरफ घेर कर ये परिक्रमा रोज, चांदों से उतरती सीढ़ियां, और ठीक ये देखिए चांदों के बीच में वृक्ष। ये देखिए बिल्कुल पिठोर यानी चबूतरे की पीठ के साथ लगते वृक्ष। तो इस तरह से खड़ोकली की शोभा। पुल में टाइम लगेगा सुन्दरसाथ जी, वो कल करेंगे शोभा शुरू पुल की। यहाँ तक की शोभा क्लियर है सुन्दरसाथ जी? हाँ जी चित्रा, प्रणाम बेटा।
हाँ जी प्रणाम जी आंटी, मैं पूछ रही थी कि जो तीसरी भूमि में जो वृक्ष ने जल चबूतरे तक छाया करी, तो उसके बाद जो चौथी पांचवी है वो सब छाया करते हुए होंगे?
भोम दर भोम दर भोम, हाँ जी भोम दर भोम छाया करेंगे, क्यों भोम दर भोम उनकी डालियां आगे जाएंगी और जल चबूतरे तक छाया करेंगी, और डालियों के आगे कठेड़ा भी होगा।
अच्छा ठीक है। मतलब अगर जल में है तो हमें ऐसे वो प्रॉपर छाया करते वो छतरियां खींचते हैं।
प्रॉपर करते, और उनके कठेड़े भी, उनके कठेड़े भी, उन उनसे आके हम जल के दर्शन भी कर सकते हैं।
रजनी पूछा।
अच्छा, उनके आगे कठेड़े भी, जैसे हमने जो है बच्चों की मतलब छतरियां की थी, तो ऐसे छतरी माफक शोभा दसवीं भूमि, अ, दसवीं चांद।
हाँ कठेड़े चांदनी तक, चांदनी तक। अब दस भोम है ना, दो भोम तो ये निकल गए, तीसरी भोम से तीसरी चौथी पांचवी छठी पूरा मिलेगा।
हाँ, तीसरी।
इधर एक ही छतरी मंडल आएगा
हाँ जी, तो दो तरफ फिर मतलब, अ, इधर पूरब की तरफ और पश्चिम की तरफ।
ताड़वन, पूरा पश्चिम, पूरा पश्चिम।
ठीक है।
हाँ जी सोनिया।
दीदी अ, एक तो आपने थम अ, थम ये बताया था कि सीढ़ियां जा रही हैं इन मंदिरों मंदिरों से हम ऊपर जा सकते हैं यहाँ पे ना।
हाँ मंदिरों में कहीं भी अपने को, क्योंकि ये तो सागर के पहले प्रकरण में अपने को बता दिया, थंब में दीवार में कहीं भी सीढ़ियां मिल जाएंगी तो कहीं से भी ऊपर चले जाएंगे।
अच्छा, और दीदी एक बार मुझे अट्ठाईस मंदिर वाला हिसाब जो अंदर खड़ोकली का एरिया है ना, ये जल वाला, इस बता दीजिए।
ये देखो, ये देखो, ये अपना यहाँ से लेकर, एक बार मैं दिखा देती हूँ निशान लगा के। ये देखो यहाँ से लेके यहाँ तक अपनी तीस मंदिर की लंबाई चौड़ाई है, है ना। ये दक्षिण दीवार और तीन तरफ की ये जो मंदिर है ये अपने तीस मंदिर की लंबाई चौड़ाई में, ये वाले मंदिर।
जी जी
अब जब एक मंदिर की जगह इधर से निकल गई, एक मंदिर की जगह इधर से, एक इधर से, एक इधर से, तो जल अट्ठाईस मंदिर में रह गया ना।
जी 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 हाँ जी जी
कोट दीवार सहित तीस मंदिर की लंबी चौड़ी खड़ोकली है।
जी। और उसके बाहर एक मंदिर की धाम रोज है ये चारों तरफ।
धाम परिक्रमा रोस, यहाँ पे परिक्रमा रोस कहेंगे इसको, धाम रोस यहाँ बोलते हैं।
परिक्रमा रोज।
और ये देखो परिक्रमा रोस ने कितनी जुक्ति से मिलान किया। ये देखो आप परिक्रमा रोस से आ रहे हो, सीधा यहाँ आ जाओ। ऐसे ही आप छज्जे से आ रहे हो और छज्जे से सीधा इस छज्जे पे आ जाओ, बिल्कुल मिलान किया हुआ है।
जी जी।
मतलब rangmahal का ही एक तरह से पार्ट हो गया।
हम्म।
प्रणाम दीदी।
तो ये तो एक सौ तैतीस
प्रणाम जी।
हाँ जी।
हाथ हो जाएगी ना दीदी पूरी ये?
हाँ, ये जगह एक सौ तैंतीस।
एक मंदिर की जगह ये और तैतीस हाथ ये, है ना?
हम्म, यहाँ एक सौ तैंतीस।
हाँ जी, हाँ जी।
प्रणाम जी।
हम्म, हाँ जी, हाँ जी।
प्रणाम दीदी। दीदी जो हमारा मंदिर खड़ोकली का जो ये हमने बताया तीस मंदिर के घेर कर आया, तीस मंदिर का है लंबा चौड़ा, तो ये जो इसकी खड़ोकली की रोंस है, जो ये रोंस है ये अलग है ना उससे, तीस से?
हम्म, हाँ, ये तीस से अलग है, तीस से अलग है, तीस से अलग है।
तीस से अलग है ना, बस यही क्वेश्चन था मेरा। हाँ जी, ठीक है।
देखो अब इसको भी अगर गिनती में लेते हैं ना, आसानी से ले पाएंगे।
हम्म।
इधर से लेंगे तो तीस मंदिर तो यहाँ तक हो गए, एक मंदिर और प्लस कर दो इकतीस, ऐसे गिनेंगे तो बत्तीस हो जाएगी।
हम्म। वो तो क्लियर है। हाँ जी। हाँ वो क्लियर है, बस ये था ना कि तीस मंदिर के बीच में आई है खड़ोकली, तो अब ये तीस से ज्यादा हो गया ना थोड़ा एरिया इसका।
हाँ नहीं, हाँ ये तीस से ज्यादा, ये जगह ज्यादा है।
हाँ जी, ठीक है, ठीक है, बस यही था प्रश्न।
हाँ हाँ जी। हम्म, प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
हाँ जी सुनीता जी।
दीदी फिर ये मंदिर 88 हो गए ना?
हाँ अठासी मंदिर, क्योंकि कोने का मंदिर दोनों तरफ गिनने में आता है।
हम्म,
हाँ।
हाँ जी प्रणाम जी।
हाँ जी, प्रणाम जी दीदी। दीदी ये परिक्रमा रोस पे जो मंदिर बने हैं इनमें अंदर जाने के लिए परिक्रमा रोस से ही जाएंगे ना अंदर?
प्रणाम जी।
जो खड़ो हाँ जी।
ये जो मंदिर बने हैं ना, ये जो मंदिर बने हैं यही ना? हाँ, तो यहाँ से हम अंदर जा सकते हैं ना आराम से।
हाँ जी हाँ जी। ठीक है ठीक है दीदी, ओके प्रणाम।
हम्म, हम्म। और एक शोभा और भी है इसमें प्यारी सी, ये देखो, जैसे हम इन मंदिरों में हैं, जैसे पूरा वाले या पीछे पश्चिम वाले, इन मंदिरों से हम धाम की तरफ चले, ये देखो सीधा हम यहाँ पे, ये जो दक्षिण दीवार के इधर उधर आए ना, ये दक्षिण दीवार के इधर और दक्षिणी दीवार के इधर भी ये मंदिर आया, तभी ये दीवार अट्ठाईस हाथ की रह गई, अट्ठाईस मंदिर की रह गई ना। ये जगह भी तो तीस मंदिर की है, लेकिन एक एक मंदिर ये वाले आ गए अपने पास। तो ये देखो यहाँ से सीधा हम धाम रोस पे आ सकते हैं। ये देखो ये दरवाजा यहाँ भी खुल रहा है इस मंदिर का, है ना।
पाखे के द्वार वाला दरवाजा ना ये?
यहाँ इसको पाखी का नहीं कहेंगे ना, यहाँ बिल्कुल ये तो इधर तो कोई मंदिर है नहीं ना, इधर धाम
हम्म।
हम्म।
रोस है अब। तो धाम रोस से अपने को अट्ठाईस मंदिर की दक्षिणी दीवार और एक एक मंदिर ये खड़ोकली के नजर आएंगे जब हम इन रोस पे चल रहे हैं तो।
हुआ क्लियर है?
क्लियर है दीदी।
है ना। कल अब शोभा करनी है हमने कि अब ये मंदिर, जैसे मंदिर अपने भोम भर के उठे तो ये दक्षिण दीवार भी अपनी भोम भर की उठ गई, अब ये मंदिर भी अपने भोम भर के उठ गए, तो बीच में जो धाम रोस है, ये जगह स्पेस खाली रह गया ना भी आपने, ये देखो, ये समझो अपनी दक्षिणी दीवार हो गई और ये अपने rangmahal के बाहरी हार मंदिर हो गए। अब ये दोनों भूमबर ऊंचाई पे उठ गए और बीच में ये धाम रोज चल रही है, ये भूमबर ऊंचे उठ गए, ये भूमबर ऊंचे उठ गए, तो ये स्पेस खाली रह गया ना। अब इस स्पेस के ऊपर इसको पाटने के लिए पुल की शोभा आएगी, वो शोभा कल करेंगे। ये पुल आएगी, इस पुल के लिए अपने को बुर्ज मिलेंगे और किस तरह से ये मतलब पुल की शोभा आती है वो कल करेंगे।
ठीक है।
बाकी खड़ोकली का हो गया। और कोई भी क्वेश्चन होंगे तो कल अपन लेंगे वापस से, कोई उसमें वो नहीं है, आराम से करेंगे दो तीन दिन में। हाँ जी भावना।
हाँ जी दीदी, अभी आपने इधर वाली जो बताया ना दरवाजा, इधर भी जा सकते हैं पुल की तरफ, तो उत्तर की तरफ भी अगर हम ये देखें जो मंदिर है इधर कॉर्नर वाले उत्तर की तरफ दोनों तरफ, मतलब लाल चबूतरा की तरफ वाला भी और इधर ताड़वन वाला भी, तो यहाँ पे जो झरोखे आएंगे वो मन, एक मंदिर में दो झरोखे आ जाएंगे ना फिर।
हम्म। हम्म। दो झरोखे इधर भी, इधर भी और इधर भी। देखो आप इस मंदिर में जो दो झरोखे आ जाएंगे, ये जो कोने वाले मंदिर है,
हम्म हम्म।
दो झरोखे आ जाएंगे, क्योंकि दो तरफ दीवार हो गई ना उनकी। इधर नहीं आएगा झरोखा क्योंकि ये तो भीतर की दीवार मानी जाएगी ना,
हाँ। हाँ ठीक है।
इधर नहीं आएगा, लेकिन इधर दोनों तरफ आएंगे। तभी झरोखों की गिनती यहाँ पर नब्बे बताई गई है। मंदिर अठासी है, झरोखे नब्बे हैं, क्योंकि ये देखो इस दीवार में भी झरोखा है, इस दीवार में, एक मंदिर की दो दीवारों में।
अच्छा।
ये शोभा अपने को यही मिलती है बस कि एक ही मंदिर में दो दीवार में झरोखे आ जाए।
हम्म।
ये देखो इधर भी इधर भी, क्योंकि ये दक्षिण उत्तर तरफ भी जवाब दे रहा है, ये पूरब तरफ भी जवाब दे रहा है, तो दोनों तरफ झरोखे, छह जाली द्वार, दो जो झरोखे। ठीक है सुंदर साथ जी जयकारा बुलाएं।
ठीक है।
हाँ जी कुसुम दीदी आपका भी ले लेते हैं, टाइम हो गया वैसे। कुसुम दीदी अनम्यूट हो जाओ। आप देखो।
हाँ जी
हाँ जी।
दीदी, जैसे कॉर्नर का मंदिर है, इसका मतलब इसमें दरवाजे भी दो इधर होंगे दो इधर होंगे।
हाँ जी।
फिर तो दीदी इसमें जाली द्वार बारह बारह हो गए ना, एक ब- मंदिर में छह इधर छह इधर।
बारह हो गए। कितनी मतलब कितना स्पेशल मंदिर है ये।
सबको देखिए आता है ये सब अपना रिवाइज कर रहे हैं, सबको याद है।
पूरब।
हम्म।
हाँ जी सोनिया, बस ये लास्ट क्वेश्चन।
बारह उत्तर की तरफ, छह
जी।
पूर्व की तरफ।
प्रणाम दीदी, बस एक चीज पूछनी है कि ये हांस में आती है खड़ोकली कि मतलब जैसे?
प्रणाम जी। नहीं, हांस में नहीं आ रही, हांस का अलग हिसाब है, ये कल करेंगे, प्रॉपर हांस में नहीं आ रही।
अच्छा ठीक है। जी जी।
ठीक है सुंदर साजी, टाइम हो गया, अपन जयकारा बुलाते हैं, कल वापिस करेंगे जो भी शोभा रह जाएगी। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारी की जय, सतगुरु महाराज जी की, पन्ना धाम की, सब सुंदर साथ।
प्यारे की जय, आज की जय।
प्रणाम जी।